नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K agritech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गेहूं के अंदर सेकंड पानी हम कौन से टाइम पर लगाए। दो गलतियां, दो सावधानियां हैं जो हमें रखनी है सेकंड पानी लगाते समय। कहीं ऐसा ना हो कि आप भी जो इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ में दो बातें शेयर करूंगा, ये दो गलतियां आपको नहीं करनी है, वरना आपकी गेहूं की फसल यहां पर ख़राब हो सकती है, उसकी जो ग्रोथ है वो यहाँ पर रुक सकती है, उसका जो पौधा है वो कमज़ोर हो सकता है। तो दो सावधानियाँ आपको सेकंड पानी लगाते वक्त रखनी है, उन्हीं के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से आप लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको पहले अपने गेहूं के बारे में बता देता हूं कि ये जो गेहूं आप इस वक्त वीडियो में देख पा रहे हो, ये पूरा का पूरा खेत है। इसमें मैंने सूखे खेत में गेहूं की बोवनी की है और फर्स्ट पानी लगाया, और अभी आप जो ये गेहूं देख रहे हैं ये फर्स्ट पानी के गेहूं हैं, इनमें अभी सेकंड पानी मैंने नहीं लगाया है। तो सेकंड पानी लगाते वक्त ऐसे ही अगर आपने भी अपने गेहूं की बोवनी कर रखी है तो उनमें सेकंड पानी लगाते वक्त दो बातों का ध्यान अवश्य रखना है। दो बातें कौन सी हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो सबसे फर्स्ट बात तो आपको ध्यान में ये रखनी है सेकंड पानी लगाते समय कि आप अपने गेहूं को देखिए खेत के अंदर जाके, क्योंकि अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग प्रकार की मिट्टी होती है। कोई मिट्टी ज़्यादा हार्ड होती है, कोई कमज़ोर मिट्टी होती है तो ज़्यादा दिनों तक पानी को स्टोर नहीं कर पाती है, कोई हार्ड मिट्टी होती है तो ज़्यादा दिनों तक पानी को स्टोर कर लेती है तो उसमें गेहूं की फसल को ज़्यादा दिनों तक पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन ये जो गेहूं अभी आप देख रहे हो इनमें लगभग बारह से पंद्रह दिन हो गए हैं, करेक्ट मेरे को अभी नहीं पता है, लेकिन बारह दिन से ज़्यादा ही हो गए हैं इनमें फर्स्ट पानी लगाए हुए। अभी तक सेकंड पानी नहीं लगाया है और दो पाँच दिन तक अगले मैं इनको सेकंड पानी नहीं लगाने वाला हूँ। क्यों नहीं लगाने वाला हूँ उसकी भी एक वजह है, वो मैं आपको बताता हूँ। आपको भी इसी बात का ध्यान रखना है। अपने गेहूँ के पौधे को देखिए, उसके अंदर गेहूँ का जो पौधा होता है उसमें मिनिमम चार से छः पत्ते हो जाना आवश्यक है। जैसे अभी आप ये पौधा देख रहे हो, इसके अंदर अभी तीन पत्ते तो बाहर आपको दिखाई दे रहे हैं और इस पत्ते के बीच में जो है अंदर से दो पत्ते और निकल रहे हैं। और मैं अगर अगले दो पाँच दिन तक इस खेत में पानी नहीं लगाता हूँ फसल को, तो अंदर जो दो पत्ते निकल रहे हैं वो भी बाहर आ जाएंगे, इनके जैसे हो जाएंगे, तो ये पांच पत्ते हो जाएंगे, पाँच या छः पत्तों का पौधा हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको ध्यान रखना है फर्स्ट बात कि तब तक पानी नहीं लगाना है जब तक गेहूं के पौधे के शुरुआत के चार से छः पत्ते नहीं हो जाते हैं। अगर इससे पहले आपने पानी लगा दिया तो होगा क्या, इससे नुकसान ये होगा कि आपकी गेहूं की जो ग्रोथ है वो रुक जाएगी।
गेहूं में हल्का पीलापन आ जाएगा, क्योंकि जब तक गेहूं की फसल को पानी की ज़रूरत ना हो और आपने उसको पानी लगा दिया तो उसकी ग्रोथ डिस्टर्ब होगी, उसमें पीलापन आएगा, उसमें कल्लों की संख्या भी कम रहेगी। लिहाजा सेकंड पानी लगाते वक्त समय ध्यान रखना है कि गेहूं में जब तक चार से छः पत्ते ना हो जाए तब तक आपको पानी नहीं लगाना है। दूसरी बात, पानी लगाने से पहले आपको अपने खेत के अंदर देख लेना है। जैसे ये मिट्टी है यहाँ पर, तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। इसको मैंने हटाया, नीचे से आप देखिए, ये देखिए अब भी मिट्टी में पूरी तरीके से नमी बरकरार है। मैंने इसको हल्का सा दबाया और ये लड्डू बन गया। देखिए इसमें पूरी नमी अभी बरकरार है। तो अभी इसको दो तीन दिन चार दिन पानी की आवश्यकता नहीं है। ऐसा ही अगर आपके खेत के अंदर भी है कि ऊपर की जो मिट्टी है, देखो ज़्यादा गहराई पर तो मिट्टी में नमी रहती ही है, ज़्यादा गहराई पर आपको नहीं देखना है। ऊपर की जो दो ढाई इंच की जो मिट्टी होती है उस मिट्टी को आपको देखना है। अगर उसमें भी नमी है तो आपको पानी नहीं लगाना है। ऐसा नहीं है कि आपने चार से छः इंच मिट्टी को हटा के फिर अंदर देखा, क्योंकि अंदर तो नमी रहेगी, लेकिन ऊपर की जो दो इंच की मिट्टी होती है उसमें भी अगर इस प्रकार की नमी है, मिट्टी बंद रही है, तो फिर आपको अपनी फसल को पानी नहीं लगाना है, क्योंकि उसको पानी की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर ऊपर वाली मिट्टी जो है पूरी तरीके से सूख जाती है, उसमें लड्डू नहीं बनता है, बिखर जाती है, तो आपको जो है अपनी गेहूं की फसल को पानी लगा देना है। तो दो बातें मैंने आपके साथ में शेयर की। पहला, अपने गेहूं के पौधे को देख लीजिए, चार से छः पत्ते होना आवश्यक है, उससे पहले पानी नहीं लगाना है। और चार से छः पत्ते हो भी जाए फिर भी अपने खेत में आप देख लीजिए, अगर नमी है तो पानी नहीं लगाना है। नमी अगर पौधे को पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो खेत की नमी, वो जो जड़ें हैं पानी को खींच लेगी, खेत पूरी तरीके से सूख जाएगा, तभी आपको पानी लगाना है, उससे पहले आपको पानी नहीं लगाना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये दो बातें आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।